Hello friends, welcome to Vigyan Tak. Friends, यह class 12 के जीव विज्ञान का कोर्स चल रहा है। अध्याय नंबर है 11 और अध्याय का नाम है जैवप्रौद्योगिकी सिद्धांत एवं प्रक्रम, जिसे इंग्लिश में हम लोग कहेंगे biotechnology principles and processes. Friends, मैं इस चैप्टर को पूरा डिटेल आपके सामने एक्सप्लेन करने वाला हूं और आपको इसका क्वेश्चन आंसर भी मिल जाएगा, वो मैं आपको इस चैप्टर के समाप्त होने के बाद कराऊंगा। तो चलिए बिना किसी देरी के आज के वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले जानते हैं कि जैवप्रौद्योगिकी क्या होता है, यानी जैवप्रौद्योगिकी किसको हम लोग कहते हैं। तो जैवप्रौद्योगिकी को आप देख सकते हैं इंग्लिश में क्या कहते हैं, biotechnology. biotechnology दो शब्दों से मिलता है, बायोस प्लस टेक्नोलॉजी से, यानी बायो का मतलब होता है बायोस का जीव, ठीक है। तो वैसी प्रौद्योगिकी जो जीवों के लिए होती है तो उसको हम लोग biotechnology कहेंगे। और अगर बात करें हम लोग biotechnology की परिभाषा की, तो biotechnology की परिभाषा हम लोग इस प्रकार दे सकते हैं कि जैवप्रौद्योगिकी एक प्रक्रिया है जिसमें औद्योगिक प्रक्रमों, सजीवों तथा सजीवों से प्राप्त पदार्थों का उपयोग किया जाता है। जैवप्रौद्योगिकी एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें औद्योगिक प्रक्रमों में सजीवों तथा सजीवों से मिलने वाले पदार्थों का उपयोग किया जाता है। यानी जैवप्रौद्योगिकी क्या है, तो यह एक क्या है, एक प्रक्रिया है जिसमें क्या करते हैं, औद्योगिक प्रक्रमों में सजीवों, क्या सजीवों प्लस सजीवों से मिलने वाले पदार्थों का उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो आप जान गए कि जैवप्रौद्योगिकी क्या होता है। देखिए, जैवप्रौद्योगिकी द्वारा हम लोग क्या करते हैं, तो जीवों में कुछ उनके लक्षणों में या उनके कुछ गुणों में हम लोग क्या करते हैं, परिवर्तन करते हैं। और ये किस माध्यम से किया जाता है, तो ये किया जाता है इनके डीएनए के माध्यम से। डीएनए में कुछ फेरबदल करके, उनके जीनों में कुछ फेरबदल करके, क्योंकि आप सभी जानते होंगे कि जो किसी भी जीव की अनुवांशिक इकाई होती है वो क्या होता है, वो होता है न्यूक्लिक अम्ल। किसी भी जीव का न्यूक्लिक अम्ल, किसी भी जीव का जो अनुवांशिक इकाई होता है वो होता है न्यूक्लिक अम्ल। और आपको पता है न्यूक्लिक अम्ल कहाँ पाया जाता है, ये पाया जाता है डीएनए में। तो अगर हम लोग डीएनए को ही चेंज कर दें तो क्या होगा, उस जीव का जो लक्षण होगा वो टोटली बदल जाएगा। तो जैवप्रौद्योगिकी में भी कुछ ऐसा ही किया जाता है। क्या क्या होता है उस सबको मैं सारा पूरा डिटेल में आप लोगों को बताऊंगा। चलिए जानते हैं थोड़ा जैवप्रौद्योगिकी के बारे में कि जैवप्रौद्योगिकी की प्रक्रिया कब शुरू हुई। तो जो सबसे पहले जो हमारे पूर्वज थे वे लोग भी जैवप्रौद्योगिकी का यूज करते थे। जो सबसे पहला प्रोडक्ट था, यानी सबसे पहला उत्पाद जो जैवप्रौद्योगिकी के सहायता से बना वो था अल्कोहल। अल्कोहल था, ठीक है। अल्कोहल सबसे पहले बनाया गया था और ये 1150 ईस्वी तक बनाया जा चुका था। पहले के समय के लोग अल्कोहल का यूज करते थे, यानी 1150 ईस्वी के आसपास, यानी आज से लगभग 850 वर्ष पूर्व लोग क्या थे, अल्कोहल बना चुके थे, ठीक है। और ये जैवप्रौद्योगिकी के माध्यम से ही हुआ था। इसके अलावा आप देखिएगा सिरका, तो सिरका ये 14वीं शताब्दी तक लोग इसका यूज करने लगे थे। इसके अलावा जो मशरूम होता है, मशरूम, और मशरूम की कृत्रिम खेती की गई थी फ्रांस में, वो 1650 ईस्वी में की गई थी। यानी इतना पहले के लोग भी जैव प्रौद्योगिकी के बारे में जानते थे और इसका उपयोग करते थे, इसे अलग अलग प्रोडक्ट बनाते थे। ठीक है, तो अभी तक मैंने आपको क्या क्या बता दिया है कि जैव प्रौद्योगिकी क्या होता है और इस कैसे किया जाता है, थोड़ा सा इसके ब्रीफ किया है मैंने आपको, और इसका इतिहास यानी कैसे जैव प्रौद्योगिकी पहले लोग इसका उपयोग करते थे। अब जानते हैं हमारे जैव प्रौद्योगिकी पढ़ने का या जैव प्रौद्योगिकी का उद्देश्य क्या है। तो जैव प्रौद्योगिकी का उद्देश्य है जीवों के लक्षणों में सुधार करना। जैसे आजकल के समय में देखते हैं इतने पेड़ पौधे हैं या जीव जंतु हैं, तो पेड़ पौधों के गुणों में सुधार किया जाता है। आप देख सकते हैं आजकल कितना संकर बीज आते हैं। ये संकर बीज क्या होते हैं, जिसे हम लोग हाइब्रिड कहते हैं, यानी उनके गुण सूत्र में, उनके जीनों में कुछ ऐसा परिवर्तन किया जाता है कि वे ज़्यादा रोग रोधी होते हैं, इनसे ज़्यादा उपजाऊ, मतलब ज़्यादा इनसे पैदावार प्राप्त किया जा सकता है, ज़्यादा उत्पाद प्राप्त किए जा सकते हैं कम खेती में करके। साथ ही ये अनेक तरह के मौसम में जो संकर बीज होते हैं वो सर्वाइव कर जाते हैं। साथ ही क्या होता है, ये कम दूर में यानी कम ज़मीन में ज़्यादा उत्पाद देते हैं। तो अब अनेक अनेक तरह के संकर बीज हैं जिसका उपयोग किया जाता है। ठीक है, और इसके अलावा इसका यूज कहाँ किया जाता है, तो जीवों में, जैसे इंसान में जो इंसुलिन जीव था, इंसुलिन जीन, इंसुलिन, सॉरी यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ इंसुलिन, तो इंसुलिन को मानव के शरीर से निकाल करके ई कोलाई जीवाणु में स्थानांतरित किया गया और उसके बाद इसकी बहुत बड़ी मात्रा प्राप्त की गई। यानी वास्तव में क्या करते हैं कि जो जीन होते हैं, इन जीन को किसी दूसरे जीव में स्थानांतरित करके उनकी संख्या को बढ़ा देते हैं और नया उत्पाद प्राप्त करते हैं। अब जैव प्रौद्योगिकी से आज तक अनेक उत्पाद प्राप्त किए गए हैं, जैसे विभिन्न प्रकार के आप टीके देखते हैं जो टीके बनाए जाते हैं, या फिर ये इसके अलावा एंजाइम बनाए जाते हैं, बहुत सारे एंजाइम वो इसी के सहायता से बनाए जाते हैं। ऐसे ही वृद्धि हार्मोन जो बना है, वृद्धि हार्मोन, तो जो वृद्धि हार्मोन होता है वो भी जैव प्रौद्योगिकी की सहायता से ही बनाया जाता है। ठीक है, तो जैव प्रौद्योगिकी का क्या यूज होता है, तो इसका यूज हम लोग बहुत जगह पे कर सकते हैं। अब आप यहाँ पे आपको साफ दिखाई दे रहा होगा। ठीक है, अब जानते हैं, एक बार मैं आपको फिर से जैव प्रौद्योगिकी की परिभाषा बताता हूँ और साथ में आपको यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा, आप देख करके उसको नोट कर सकते हैं। तो जैव प्रौद्योगिकी एक ऐसा प्रक्रम है जिसमें औद्योगिक प्रक्रमों में जीवों तथा जीवों से प्राप्त होने वाले पदार्थों का उपयोग किया जाता है। और इससे प्राप्त कौन हुए पदार्थ कौन कौन से हैं, तो जैव प्रौद्योगिकी से अनेक पदार्थ प्राप्त हुए हैं, जैसे टीका, विभिन्न तरह का एंजाइम है, वृद्धि हार्मोन है, और भी बहुत सारे उत्पाद हैं जो इनसे प्राप्त होते हैं, जैसे संकर बीज वगैरह हो गया, पौधों में अनुवांशिक कुछ बदलाव करने होते हैं तो वो सब जैव प्रौद्योगिकी के माध्यम से ही होता है। तो चलिए हम लोग जान गए जैव प्रौद्योगिकी क्या होता है। अब जानते हैं जैव प्रौद्योगिकी का सिद्धांत कौन कौन सा है। तो जैव प्रौद्योगिकी का दो सिद्धांत है।
ठीक है, जैवप्रौद्योगिकी का मुख्य रूप से कितना सिद्धांत है? दो सिद्धांत हैं। पहला है अनुवांशिक अभियांत्रिकी, जिसे हम लोग जीन इंजीनियरिंग कहते हैं, और ऐसे ही दूसरा है रासायनिक अभियांत्रिकी, रासायनिक अभियांत्रिकी। और रासायनिक अभियांत्रिकी क्या होगा? इसको कहेंगे chemical engineering. ठीक है, तो इसके दो सिद्धांत हैं। चलिए इन दोनों को भी जान लेते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि अनुवांशिक अभियांत्रिकी क्या होता है। तो जैसे मैंने बताया कि किसी भी जीव की अनुवांशिक इकाई क्या होती है? न्यूक्लिक अम्ल। और न्यूक्लिक अम्ल कहाँ होती है? डीएनए में। और डीएनए पे ही अनेक सारे जीन होते हैं। तो क्या किया जाता है अनुवांशिक अभियांत्रिकी में कि किसी एक जीव को एक जीव के डीएनए को निकाल कर, या जो जीन की जिस जीन की हमें आवश्यकता होती है तो उस जीव की एक डीएनए को, यानी डीएनए को या उस खास जीन को निकाल करके दूसरे जीव के डीएनए में लगा देते हैं, ऐड कर देते हैं, उसे ही अनुवांशिक अभियांत्रिकी कहते हैं। जैसे आपको यहाँ पे एक डीएनए दिखाई दे रहा होगा, ये डीएनए की संरचना ऐसी ही होती है जो सभी जीवों में पाई जाती है। ठीक है, तो क्या किया जाता है इसमें से, मतलब जो हमें जीन निकालना हो या जहाँ से डीएनए को हमें बदलना है वहाँ नया डीएनए जोड़ना है, तो क्या करते हैं, उसको काट करके हटा लेते हैं। और जीन को किससे काटते हैं? तो उसको काटने के लिए एक विशेष उपाय अपनाया जाता है, क्योंकि इसे कैंची से या फिर सिंपल तरीके से तो काट नहीं सकते हैं। तो डीएनए को काटने के लिए यूज करते हैं हम लोग, मैं यहाँ लिख रहा हूँ, प्रतिबंधन एंजाइम का, प्रतिबंधन एंजाइम का यूज करते हैं। ठीक है, डीएनए को काटने के लिए इसका यूज करते हैं, तो याद रखिएगा डीएनए को काटने के लिए प्रतिबंधन एंजाइम का यूज करते हैं। तो देखिए आपको ये डीएनए दिखाई दे रहा होगा, इसको क्या करते हैं, प्रतिबंधन एंजाइम के सहायता से काट लेते हैं। और जो कुछ बैक्टीरिया जो होते हैं, जीवाणु होते हैं, उनमें ये वाला डीएनए तो होता ही है, इसके अलावा एक और डीएनए होता है जो गोल आकार का होता है, जिसे प्लाज्मिड कहते हैं, जो आपको अब दिखाई दे रहा है। तो ये प्लाज्मिड है। क्या करते हैं, उस कटे हुए डीएनए को ला करके इस प्लाज्मिड में जोड़ देते हैं, और प्लाज्मिड में जोड़ने के बाद इसका स्थानांतरण कर देते हैं परपोषी जीवाणु में। उससे क्या होता है कि जब परपोषी जीवाणु में कोशिका विभाजन होता है तो कोशिका विभाजन के साथ साथ इस डीएनए में विभाजन हो जाता है, और जो हमें ये डीएनए चाहिए या जो जीन चाहिए उसकी प्रतिकृति बनती जाती है। जैसे एक डीएनए के खंड को यहाँ से इसमें जोड़ा गया था, तब क्या होगा कि अनेक सारे उसके प्रतिकृतियाँ बन जाएगी। वो कैसे बनेगी अभी आपको समझ में नहीं आ रहा होगा, लेकिन अगले टॉपिक में जब इसको मैं डिटेल में बताऊंगा तो आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। तो इतना जान लीजिए कि अनुवांशिक अभियांत्रिकी क्या होता है। तो अनुवांशिक अभियांत्रिकी ऐसी प्रक्रिया है जिसमें किसी एक जीव के डीएनए को काट करके दूसरे जीव के डीएनए में युग्मित कर दिया जाता है, यानी जोड़ दिया जाता है। इसलिए इसे हम लोग युग्मित अभियांत्रिकी भी कहते हैं। जैसे देखिए ये डीएनए है, इसको काट देंगे और काटने के बाद इसको ले जा करके दूसरे डीएनए में जोड़ देंगे, जैसे प्लाज्मिड में जोड़ देंगे, तो इसी को क्या कहते हैं हम लोग, अनुवांशिक अभियांत्रिकी कहते हैं। ठीक है, मुझे उम्मीद है आपको ये अनुवांशिक अभियांत्रिकी समझ में आ गया होगा। और इसकी शुरुआत कब हुई थी? तो अनुवांशिक अभियांत्रिकी की शुरुआत हुई थी 1973 जब स्टेनले कोहेन ने तथा हावर्ड वायर ने 1973 ईस्वी में ई कोलाई बैक्टीरिया में दूसरे डीएनए को, यानी ई कोलाई बैक्टीरिया के प्लाज्मिड में दूसरे डीएनए को जोड़ा था। कब? 1973 में इसकी शुरुआत हुई थी, जब स्टेनले कोहेन तथा हावर्ड वायर ने ई कोलाई जीवाणु के प्लाज्मिड में दूसरे डीएनए को स्थानांतरित किया था, तभी अनुवांशिक अभियांत्रिकी की शुरुआत हुई थी। इसको और डिटेल में हम लोग पढ़ेंगे। चलिए अब जान लेते हैं कि रासायनिक अभियांत्रिकी क्या होता है, जो कि इसका दूसरा सिद्धांत है। तो रासायनिक अभियांत्रिकी क्या होता है कि रोगाणुरहित वातावरण में केवल वांछित जीवों को रख करके उनसे अधिक मात्रा में उत्पाद प्राप्त करना रासायनिक अभियांत्रिकी कहलाता है। इन प्रक्रमों में रोगाणुरहित वातावरण बनाकर केवल वांछित सूक्ष्म जीवों को रख करके, मतलब केवल वांछित सूक्ष्म जीवों को सुकेंद्रीय कोशिकाओं में प्रवेश करा करके अधिक मात्रा में उत्पाद प्राप्त किया जाता है। फिर एक बार इसको समझिए, रासायनिक अभियांत्रिकी क्या होता है। यह एक ऐसा प्रक्रम है जिसमें रोगाणुरहित वातावरण बनाकर केवल वांछित सूक्ष्म जीवों को सुकेंद्रिकी कोशिकाओं में प्रवेश करा करके अधिक मात्रा में उत्पाद प्राप्त किया जाता है। देखिए यहाँ पे एक दो टर्म आ रहा है। जैसे सबसे पहली बात है यहाँ पे कि रोगाणुरहित वातावरण। रोगाणुरहित वातावरण का मतलब क्या है कि जहाँ पे वातावरण बिल्कुल स्वच्छ हो ये, और वहाँ पे कोई भी रोगाणु जैसे जीवाणु भोजी होते हैं, वायरस होते हैं या और भी अनेक तरह के बैक्टीरिया होते हैं, वो वहाँ पे नहीं जाए। कौन से जाएँ? केवल जो वांछित सूक्ष्म जीव हैं, मतलब जिस सूक्ष्म जीव को हम लोग चाहते हैं, जिस सूक्ष्म जीव को हम लोग बढ़ाना चाहते हैं, तो केवल हम लोग क्या चाहते हैं यहाँ पे वांछित सूक्ष्म जीव यहाँ पे जाता है, वांछित सूक्ष्म जीव भेज देते हैं। और कैसी कोशिकाओं में? तो सुकेंद्रिकी कोशिकाओं में। अब सुकेंद्रिकी कोशिका क्या होती है, जिसे हम लोग यूकैरियोटिक कोशिका कहते हैं, यानी ऐसी कोशिका जिसमें पूर्ण संगठित केंद्रक पाया जाता है और उसमें केंद्रक के ऊपर एक झिल्ली होती है और केंद्रक पूरा क्या होता है, संगठित होता है, तो उसे हम लोग कहते हैं यूकैरियोटिक कोशिका या फिर सुकेंद्रिकी कोशिका। क्या कहते हैं जी? सुकेंद्रिकी कोशिका। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा अभी सुकेंद्रिकी कोशिका है, जिसमें देखिए यहाँ पे आपको पूर्ण संगठित केंद्रक दिखाई दे रहा होगा। और आपको पता होगा कि कोशिकाएं दो तरह की होती हैं, एक होती है यूकैरियोटिक और दूसरी होती है प्रोकैरियोटिक। ठीक है, तो ये कोशिका है जो सुकेंद्रिकी अर्थात यूकैरियोटिक है, यानी जिसमें देखिए पूर्ण संगठित केंद्रक है। और जो प्रोकैरियोटिक कोशिका होती है उसमें क्या होता है, पूर्ण संगठित केंद्रक नहीं होता है। जैसे अब आप इस कोशिका को देखिए, इसमें आप देखिएगा सारे जो इसके कोशिकांग है वो इधर उधर भटके हुए हैं, यानी वो संगठित नहीं है, इसलिए इसको हम लोग कहते हैं प्रोकैरियोटिक कोशिका। और आपको पता होगा जो प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं होती है वो छोटी होती है, जबकि यूकैरियोटिक कोशिकाएं होती है वो बड़ी होती है। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि आपको इतना सारा कुछ समझ में आया होगा। ठीक है, मैं एक बार जल्दी से इसको आपका रिविजन करा देता हूँ, मैंने आज क्या पढ़ाया। तो मैंने सबसे पहले बताया कि जैवप्रौद्योगिकी क्या होती है, ठीक है, और इसका परिभाषा आपने लिख ही लिया है। उसके बाद जानते हैं कि जैवप्रौद्योगिकी से कौन कौन से उत्पाद बने हैं, तो टीके बने हैं, एंजाइम बने हैं, वृद्धि हार्मोन बने हैं, उसके अलावा संकर बीज वगैरह बना है, इंसुलिन बना है, वो सभी किससे बना है, जैवप्रौद्योगिकी से। इसकी शुरुआत कब हुई थी, तो ये बहुत पहले से जैवप्रौद्योगिकी का इस्तेमाल बहुत पहले से हमारे पूर्वज लोग करते थे। जैसे अल्कोहल 1150 ईस्वी तक बनाया जा चुका था। सिरका 14वीं शताब्दी में सिरका का यूज किया जाता था, जो आजकल अचार वगैरह में डालते हैं या पीने के लिए भी इसका यूज करते हैं। वैसे ही जो मशरूम की खेती होती है वो 1650 में, ये याद रखिए एक कृत्रिम खेती है, ठीक है, कृत्रिम मतलब नेचुरल नहीं, अपने आप जो होती है नहीं, ये कृत्रिम खेती 1650 में फ्रांस में शुरू हो चुकी थी, ठीक है। और फिर मैंने बताया कि अनुवांशिक अभियांत्रिकी क्या होता है, तो इसमें क्या करते हैं, किसी एक जीव के डीएनए को काट करके दूसरे जीव में युग्मित कर दिया जाता है, यानी जोड़ दिया जाता है, इसलिए इसे हम लोग युग्मित अभियांत्रिकी भी कहते हैं। और उसके बाद फिर मैंने आपको बताया रासायनिक अभियांत्रिकी के बारे में। इसके लिए क्या करते हैं कि एक रोगाणु रहित वातावरण बनाते हैं, फिर उसमें वांछित सूक्ष्म जीव को क्या करते हैं, सुकेंद्रिकी कोशिकाओं में प्रवेश करा करके अधिक मात्रा में उत्पाद को बनाया जाता है। और फिर आप जाने कि यूकैरियोटिक कोशिकाएं क्या होती है और प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं क्या होती है। अगले वीडियो में मैं आपको और डिटेल में जो ये बचा है अनुवांशिक अभियांत्रिकी, जीन क्लोनिंग, ये सब बताऊंगा। यह वीडियो आपको कैसा लगा है कमेंट करके जरूर बताइएगा। अच्छा लगा है तो लाइक कीजिएगा, खराब लगा है तो डिसलाइक कीजिएगा।